xmstudy में आप लोगों का फिर से स्वागत। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ यहां पर बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि जब भी मैं इस टाइप का वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप इस वीडियो को देख सको। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक बटन जरूर दबा देना। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं।
पहला क्वेश्चन क्या है, जिप्सम इज ए, बताइए जिप्सम क्या होता है। चार ऑप्शन दिया हुआ, चार ऑप्शन में से बताइए जिप्सम क्या होता है। पहला क्या है, मैकेनिकली फॉर्म सेडिमेंट्री रॉक, बी में क्या इग्नियस रॉक, सी में केमिकली प्रिसिपिटेड सेडिमेंट्री रॉक, डी में मेटामॉर्फिक रॉक। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो याद रखिएगा क्या होता है, जिप्सम एक केमिकल प्रिसिपिटेड सेडिमेंट्री रॉक होता है। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, इसमें क्या क्या है। देखिए क्या है, जिप्सम क्या है, केमिकल फॉर्मूला याद रखिए C S O four dot two S two होता है। अब देखिए केमिकली फॉर्म है, कैसे इसका केमिकली फॉर्म है वो भी बता रहे हैं। देखिए यहाँ क्या है, ये रॉक साल्ट हुआ, इसी इसका क्या होता है, रॉक साल्ट का जो जिप्सम का क्या होता है, डोलोमाइट बनता है। देखिए फिगर आप लोग देख सकते हैं, इसमें फिगर दिया गया है टोटल। और इसमें क्या है कि chemical sedimentary rock form when the mineral constituent in solution become super structure and inorganically precipitated. Correct, common chemical sedimentary rock include oolitic limestone and the rock composed of the ex exvaporite and mineral which halides. ये इतना इतना कहने का मतलब आप लोग को इससे पता चल रहा है कि ये क्या होता है, मेरा केमिकली क्या होता है, जो <clears throat> जिप्सम होता है ना वो एक केमिकली होता है जिसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, C S O four dot two S two होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है which of the following sedimentary rock change into quartzite by the metamorphic action. बताइए इसमें से कौन सा है जो मेरा सेडिमेंट्री रॉक चेंज होके क्वार्टजाइट बनता है। तो याद रखिए क्या होगा इसका आंसर आप लोग। पहला ऑप्शन क्या है, सैंडस्टोन, बी में लाइमस्टोन, सी में सेल और डी में जिप्सम। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो याद रखिएगा क्या होगा, लाइमस्टोन से क्या बनता है मेरा, सॉरी क्या है लाइमस्टोन, तो क्या which of the following is आप लोग को क्वार्टजाइट बोल रहा है ना, क्वार्टजाइट का क्या होगा, सैंड स्टोन होगा, क्वार्टजाइट का सैंड स्टोन होगा, ये याद रखिए। और क्या होगा इससे लाइम स्टोन क्या होगा, मार्बल होता है। क्या होता है इससे मार्बल बनता है, सेल से स्लेट बनता है, इसको पता है। इसके बाद जिप्सम से क्या होता है, निस बनता है। तो क्या होगा इसका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है which of the following represents a metamorphic rock. बताना है कि इसमें से कौन सा मेरा मेटामॉर्फिक रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक इनमें से कौन सा, बताइए आप लोग।
तो याद रखिएगा metamorphic rock slate and quartzite. तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बोथ फर्स्ट एंड थर्ड। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, करा है क्वार्टजाइट इज, ये तो क्वार्टजाइट क्या होता है, siliceous rock, argillaceous rock, calcareous rock, aqueous rock. बताइए क्या होगा। याद रखिए क्वार्टजाइट जो होता है ना सिलिशियस रॉक होता है, तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, यहाँ देखिए अब आंसर क्या है, एक दिया सिलिशियस रॉक में क्या होता है, सिलिका कंटेंट प्रीडोमिनेंट होता है। आर्जिशियस रॉक में क्या होता है, क्ले प्रीडोमिनेंट होता है। कैल्शियस में क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट प्रीडोमिनेंट होता है। और एक्वस में क्या होता है, सेडिमेंट्री रॉक डिपोजिट और बाय वाटर के द्वारा होता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following is a mineral. बताइए इनमें से कौन सा मिनरल है, बेसाल्ट, ग्रेनाइट, क्वार्ट्ज और स्नाइट। तो बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो याद रखिएगा क्वार्ट्ज जो होता है ना आप लोग का एक मिनरल होता है। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या है। देखिए बेसाल्ट जो होता है ना एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक होता है। इसी तरह से ग्रेनाइट क्या होता है, इंट्रूसिव इग्नियस होता है। क्वार्ट्ज जो होता है ना, क्वार्ट्ज इज ए हार्ड जो क्रिस्टलाइन मटेरियल होता है एस आई ओ टू का। स्नाइट जो होता है ना इंट्रूसिव इग्नियस रॉक होता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप लोग को जितना भी मैं बता रहा हूँ सब रिमेंबर आप लोग याद रखिएगा। कहीं से हो सकता है कि कहीं दूसरे क्वेश्चन में आप लोग को ये इस टाइप का क्वेश्चन पूछ दिया जाए या यही आपको डायरेक्ट पूछ दिया जाए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, slate is form by metamorphic action. Slate किसके बनता है मेटामॉर्फिक एक्शन के द्वारा, बताइए। तो ऑप्शन ए है सेल, लाइम स्टोन, सैंड स्टोन और ग्रेनाइट। तो याद रखिएगा स्लेट जो होता है ना सेल से बनता है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। और एक्सप्लेनेशन देखिए इसमें किसका क्या क्या बनता है और भी देते हैं। सैंड स्टोन से क्या होता है, क्या बनता है, क्वार्टजाइट बनता है। लाइम स्टोन से आता है मार्बल बनता है। सेल से क्या स्लेट बनता है और ग्रेनाइट से ग्नीस बनता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है सैंड स्टोन इज है, बताइए, sedimentary rock, aqueous rock, siliceous rock. The correct answer is, बताइए कौन सा इसका सही आंसर होगा। सैंड स्टोन क्या होता है, याद रखिएगा सैंड स्टोन क्या होता है, एक सेडिमेंट्री होता है, एक्वस रॉक होता है, सिलिशियस रॉक होता है। कहने का मतलब क्या, all of first second third मेरा क्या है सही आंसर है। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है which of the following is a rock, बताना इनमें से कौन सा मेरा रॉक है। Quartz, mica, gypsum, none of this. बताइए इस एट का सही आंसर क्या होगा। याद रखिए जिप्सम क्या होता है, एक तरह का रॉक होता है। देखिए क्वार्ट्ज एंड माइका क्या है, मिनरल। याद रखिए क्वार्ट्ज एंड माइका को हम लोग मिनरल बोलते हैं, ये भी आप लोग याद रखिए। Gypsum is a chemically precipitate sedimentary rock होता है। जिप्सम क्या है, एक तरह से केमिकली प्रिसिपिटेट सेडिमेंट्री रॉक। ये पॉइंट्स भी आप लोग दोनों याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है based on the following rock and mineral select the correct statement. Quartz, shale, basalt, granite, marble, gypsum, mica.
पहला क्या है option, basalt and marble are only the metamorphic rock, B में क्या there is no sedimentary rock, C में है granite is the only igneous rock, D में है quartz and mica are mineral. तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा अठारह का। इससे पहले क्वेश्चन बताए थे क्वार्ट्ज एंड माइका क्या है, एक तरह से मिनरल है, तो क्या होगा सही इसमें से, quartz and mica are mineral. देखिए quartz and mica are mineral, ये क्वार्ट्ज है और मिनरल है। देखिए आप लोग देख सकते हैं कि इसका स्ट्रक्चर, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर कैसे रहता है क्वार्ट्ज एंड माइका का। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं, क्या a heavy stone is suitable for, बताइए हैवी स्टोन किससे सूटेबल है। तो बताइए आप लोग क्या सही आंसर हो। ऑप्शन ए है आर्च से, ऑप्शन बी है रबल मशीनरी, ऑप्शन सी है रोड, ऑप्शन डी है रिटेनिंग वॉल। दस का सही आंसर बताइए क्या होगा, बताइए दस का सही आंसर क्या होगा। याद रखिएगा क्या होगा, रिटेनिंग वॉल। क्या होगा, heavy stone is suitable for क्या होता है, रिटेनिंग वॉल के लिए होता है। अब इसमें पॉइंट साथ रखिएगा, हैवी स्टोन क्या आता है, stability to the retaining wall use its own weight. चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या, the stone suitable for the rubble masonry should be, rubble masonry क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए है हार्ड, बी है टफ, सी है हैवी, डी है लाइट। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग। तो याद रखिएगा जो होता है ना मेरा रबल मशीनरी जो होता है ना मेरा स्टोन हार्ड होता है, क्या होता है, हार्ड होता है। क्या होगा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। देखिए क्या है ये आप लोग को ये जो है ना करा है कि hard stone have more load withstanding and the weather resisting capability. ये आप लोग को जितना भी है ना ये आप लोग को रबल मशीनरी है, क्या है ये रबल मशीनरी स्टोन है। देखिए रबल स्टोन ये बहुत ही हार्ड होता है, इस टाइप का जो होता है ना आप लोग का ये रबल मशीनरी स्टैंड। चलिए क्या अगला question, which of the following metamorphic rock has the most weather resisting characteristic. बताना है कि इनमें से कौन सा मेरा मेटामॉर्फिक रॉक है जो मेरा वेदर रेसिस्टिंग कैरेक्टरिस्टिक है, मतलब ऐसा रॉक जिसका वेदर कैरेक्टरिस्टिक रहता है। तो बताइए कौन सा मेटामॉर्फिक रॉक। ऑप्शन ए क्या मार्बल, बी है क्वार्ट्जाइट, सी है स्लेट, डी है लाइम स्टोन। तो याद रखिएगा क्या होता है क्वार्ट्जाइट जो होता है ना आप लोग का वेदर रेसिस्टिंग मेटामॉर्फिक रॉक होता है। इसका फिगर देखिए क्या है, देखिए मेटामॉर्फिक रॉक का फिगर देखिए, टोटल मैं आप लोगों को फिगर के साथ भी दिखा रहा हूँ मेटामॉर्फिक रॉक कैसे होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, करा एक good building stone should not be absorb water more than, बताना कि एक कोई भी गुड बिल्डिंग होता है ना कितना परसेंट से ज़्यादा वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो याद रखिएगा इससे पहले भी क्वेश्चन बताए थे पाँच परसेंट से ज़्यादा वो एब्जॉर्ब नहीं करता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं, लिख दिया क्या, stone is rejected if absorb water is more than दस परसेंट, दस परसेंट ज़्यादा है तो उसको हम लोग स्टोन को रिजेक्ट कर देते हैं।
अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, which of the following has more fire resist character. बताइए इनमें से कौन सा मेरा मोर फायर रेसिस्टिंग कैरेक्टर होता है। बताइए marble, limestone, compacted sandstone और ग्रेनाइट। तो याद रखना है कि कंपैक्टेड सैंड स्टोन जो होता है ना आप लोग को मोर फायर रेसिस्टिंग कैरेक्टरिस्टिक होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं क्या है, तो कंपैक्टेड सैंड स्टोन क्या होता है, does not catch fire easily. इसमें क्या होता है, कम, इस कंपैक्टेड सैंड स्टोन में क्या होता है, इजीली फायर नहीं पकड़ता है। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, कह रहा है jumper is a tool use for. बताइए जंपर एक तरह का टूल है जो यूज़ किया जाता है, किसके लिए यूज़ करते हैं जंपर का। पहला है टेस्टिंग ऑफ स्टोन्स, बी है क्वारिंग ऑफ स्टोन, सी है ड्रेसिंग ऑफ स्टोन, डी है नन ऑफ दिस। तो बताइए याद रखिएगा क्वारिंग ऑफ स्टोन के लिए हम लोग जंपर का यूज़ करते हैं। देखिए जंपर कैसे होता है आप लोग दिखाने चाह रहा हूँ कि जंपर का, देखिए ये आप लोग का जंपर है, ये जंपर है, इस तरह से जंपर का सिंबल रहता है, ये जंपर का सिंबल रहता है, जंपर 2.6। देखिए ये आप लोग का जंपर है, तो हम लोग क्वेरिंग करने के लिए करते हैं जंपर का। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, the important test to be conducted on a stone use in dock and harbours. बताना है कि इनमें से कौन सा टेस्ट इंपॉर्टेंट है stone use dock and harbours के लिए। Option A hardness test, option B है वर्केबिलिटी टेस्ट, ऑप्शन सी है वेट टेस्ट, ऑप्शन डी है टफनेस टेस्ट। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही जवाब होगा, याद रखिएगा वेट टेस्ट जो होता है ना ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अब बताने जा रहे हैं कि इसका क्या यूज होता है, एक्सप्लेनेशन पूरा। देखिए वेट टेस्ट जो होता है ना, heavy stone are more compacted, इसमें क्या होता है हैवी स्टोन ज़्यादा कंपैक्टेड होता है, लेस पोरस होता है, मोर स्ट्रॉन्ग होता है। पोरस का मतलब क्या होता है कि उसमें पोरोसिटी, पोरस, पोरोसिटी और पोरस अलग हो जाता है, याद रखिएगा। पोरस क्या होता है आप लोग को फाइन ग्रेन में होता है, बट पोरोसिटी जो होता है ना आप लोग को, जैसे सैंड हो गया, स्टोन हो गया, उसमें पोरोसिटी होता है। फाइन ग्रेन में क्या होता है पोरस होता है, जिसका लॉस लेस पोरस हो। और क्या होता है मोर स्ट्रॉन्ग होता है, more suitable for the various engineering application such as a construction of dam, weir, retaining wall, piers, dock and harbour, इसके लिए हम लोग यूज करते हैं। हार्डनेस टेस्ट देखिए किसके लिए करते हैं, hardness test may be perform by the scratching the stone, stone का scratching with the knife, knife of Mohr scale. याद रखिए मोहर स्केल के द्वारा हम लोग हार्डनेस टेस्ट करते हैं। अगला क्या है टफनेस टेस्ट। देखिए इम्पैक्ट टेस्ट होता है, perform by the impact test machine to the determine the toughness of stone. Workability क्या होता है, perform for a concrete, concrete के हम लोग वर्केबिलिटी टेस्ट करते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं क्या है, क्या the predominant constituent which is responsible for strength in granite. बताना इसमें से कौन सा ग्रेनाइट के स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ऑप्शन ए में है क्वार्ट्ज, ऑप्शन बी है फेल्सपर, ऑप्शन सी है माइका, ऑप्शन डी है नॉन ऑफ दिस. तो बताइए सत्रह का आंसर क्या होगा। तो याद रखिए क्वार्ट्ज जो होता है ना प्रीडोमिनेंट कंस्टिट्यूएंट है किसके ग्रेनाइट, ग्रेनाइट के स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब इसमें देखिए क्या क्यों होता है, देखिए क्या होता है, granite is igneous rock, granite एक इग्नियस रॉक है जो बिटवीन बीस परसेंट से एंड साठ percent quartz by the volume, at least क्या है thirty five percent of total feldspar constituent. ये इसका कहने वाले टोटल, ये यहाँ से यहाँ आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छे तरीक़ा से, दो सेकंड मैं दे रहा हूँ आप लोगों को, ये अच्छे से पढ़ लीजिएगा। किस क्या क्या यूज होता है, इसको क्यों हम लोग बोलते हैं ग्रेनाइट, इसका कॉमनली यूज़ के कारण करते हैं, कितना परसेंटेज क्या रहता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, granite is not suitable for ordinary building purpose because, बताना है कि ग्रेनाइट जो होता है ना मेरा सूटेबल नहीं होता है ऑर्डिनरी बिल्डिंग पर्पस, क्यों बताइए आप लोग। इससे पहले भी क्वेश्चन ये बताए थे आप लोग को, कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आप लोगों को रिपीटेशन इसलिए कर रहा हूँ कि आप लोग को हमेशा याद है कि इसी टाइप का क्वेश्चन आते रहता है, तो याद रखिएगा। ऑप्शन ए क्या है, it is not be polished, it is not be fire proof material, it is costly, it is less crushing strength. तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा इट इज़ कॉस्टली। ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होता है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं ऑर्डिनरी बिल्डिंग में नहीं करते। इसका यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं अधिकतर, जहाँ पे हम लोग को हैवी इंजीनियरिंग वर्क होता है वहाँ पे हम लोग करते हैं, इंपॉर्टेंट वर्क होता है। तो इसमें क्या होता है, पॉलिश के लिए भी कर सकते हैं, इसमें पॉलिश फायर रेजिस्टेंट मटेरियल होता ही ग्रेनाइट, और क्रशिंग स्ट्रेंथ इसका बहुत ही ज़्यादा होता है। तो देखिए ग्रेनाइट क्या था, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इसका बहुत ही ज़्यादा होता है, पचहत्तर से तीस मेगा पास्कल। स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना इसका लेवल होता है, टू पॉइंट सिक्स थ्री से टू पॉइंट सेवन फाइव होता है। इसका डेंसिटी छब्बीस से twenty seven kilometre पर मीटर क्यूब होता है, और बट इट इज़ कॉस्टली, यह बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होता है। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, करा which of the following stone is best suitable for construction of pier and abutment of a railway bridge. बताइए इनमें से क्या होगा, कौन सा स्टेबल स्टोन जो होगा सूटेबल होगा construction of pier and abutment of railway bridge. तो option A granite, option B है सैंड स्टोन, ऑप्शन सी है लाइम स्टोन, ऑप्शन डी है क्वार्ट्ज। तो आप लोग ट्वेंटी नाइन्टी का आंसर बताइए। याद रखिएगा क्या होगा, ग्रेनाइट जो हम लोग यूज करते हैं किसके लिए, जो भी हम लोग का रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन के लिए, पियर एंड अबेटमेंट के लिए उसमें यूज करते हैं। अब इसमें देखिए क्या है, granite is use for large engineering project such as a construction of bridge, abutment, dam, offshore structure. It is also use for constructing step wall and flooring etc. चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, the preparation of surface of stone to obtain plane edges और the obtain stone of the required size and shape is known as. बताइए जब भी हम लोग रिक्वायर्ड शेप एंड साइज होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, quarrying of stone, blasting of stone, seasoning of stone और ड्रेसिंग ऑफ स्टोन। तो याद रखिए कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्रेसिंग ऑफ स्टोन बोलते हैं। इस तरह से सबका डिफिनेशन दिया हुआ है, क्वेरिंग क्या होता है, ब्लास्टिंग क्या होता है और ड्रेसिंग ऑफ स्टोन क्या होता है। टोटल डिफिनेशन आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। क्या है, stone occur in forms of natural rocks Layer of the structure surface. The process of extraction of suitable stone from their natural bedrock and layer is commonly quarrying of stone. इससे ब्लास्टिंग क्या होता है? Method consist of using explosive for breaking stone, stone को ब्रेकिंग करने के लिए for very heavy rock. It has been observed that the quarrying from the granites, basalt, traps and quartzites and sandstone by weighing and the other method is very laborious and costly. अगला क्या है? सीजनिंग स्टोन, इसका भी और से ड्रेसिंग स्टोन, इसका भी आप लोग डेफिनेशन याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है? क्या crushing strength of a good building stone should be more than, बताना है कि जो क्रशिंग स्ट्रेंथ किसी अच्छे बिल्डिंग स्टोन के लिए यूज करते हैं तो उसका क्रशिंग स्ट्रेंथ कितना से ज़्यादा होना चाहिए। ऑप्शन ए पचास मेगापिक्सल, ऑप्शन बी है सौ मेगा पास्कल, ऑप्शन डी है डेढ़ सौ मेगा पास्कल, ऑप्शन बी है दो सौ मेगा पास्कल। तो याद रखिए क्या होगा, कितना ज़्यादा होना चाहिए, तो क्या होगा, हंड्रेड मेगा पास्कल से किसी भी बिल्डिंग स्टोन का क्रशिंग स्ट्रेंथ ज़्यादा होना चाहिए, तब वो मेरा गुड बिल्डिंग के लिए स्टोन कहा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, तो वही कहा गया है good building stone crushing strength hundred mega pascal या हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर या एक हज़ार के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं क्या, specific gravity for most of the building stone lies between, बताना है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होता है ना अधिकतर बिल्डिंग के स्टोन में कितना रहता है, बताइए कितना कितना के बीच में रहता है, आप लोग बताइए। पहला ऑप्शन है वन पॉइंट फाइव से टू, टू पॉइंट से two point five, two point five से थ्री, थ्री पॉइंट से थ्री पॉइंट फाइव। तो याद रखिए कितना आता है, two point, option number C हो जाएगा इसका सही जवाब, टू पॉइंट फाइव टू थ्री हो जाता है। अगला क्वेश्चन चलिए क्या है, ये इसमें बताया गया। अगला क्वेश्चन क्या है, क्या spelling hammer is use for, बताना है स्पेलिंग हैमर किसके लिए यूज करते हैं। Driving wooden headed chisel, rough dressing of stone, carving of stone, breaking small projection of stone. तो बताइए क्या होगा। अब बताने जा रहा हूँ कि स्पेलिंग हैमर होता क्या है, उसका मैं आप लोगों को पूरा फिगर दिखाऊंगा किस तरह से स्पेलिंग हैमर होता है। तो इसके किसके यूज़ करते हैं, याद रखिएगा रफ ड्रेसिंग ऑफ स्टोन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है कि आप लोग का बी है, इसमें देखिए इसी को हम लोग बोलते हैं स्पेलिंग हैमर बोलते हैं। क्या होता है ये आप लोग को स्पेलिंग हैमर होता है। तो आप लोग देख लीजिए हैमर किस तरह से होता है। ये देखिए स्पेल हैमर है, ये मास हैमर है। तो स्पेल हैमर क्या होता है, इस तरह से डिजाइन बना हुआ है स्पेल हैमर का। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Cross cut saw is use for, बताएं क्रॉस कट सॉ का यूज कहाँ होता है। पहला है cutting soft stone, cutting hard stone, cutting large block of stone, D है ड्रेसिंग स्टोन। याद रखना है कि हम लोग किसके लिए करते हैं क्रॉस कट सॉ, याद रखना है किसके लिए हम लोग करते हैं, कटिंग हार्ड स्टोन के लिए करते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा, क्रशिंग हार्ड स्टोन होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या, देखिए ये होता है, ये क्रशिंग क्रॉस कट सो जो होता है ना, देखिए इस तरह से बना हुआ रहता है।
इसमें आप लोग को दाना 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 पूरा रहता है, जिसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रॉस कट सॉ बोलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं, क्या है, सैप वुड कंसिस्ट हो, बताना है सैप वुड किसके कंसिस्ट होता है। 25 का आप लोग बताइए सही आंसर क्या होगा। तो क्या पहला ऑप्शन में inner most annular ring around the pith, क्या हुआ, portion of timber between the hearth heartwood and cambium layer, और क्या है उसका thin layer below the bark. D में क्या है, thin fibre which extend from the pith outward and hold the annual ring together. तो 25 का सही जवाब क्या होगा आप लोग बताइए। याद रखना है कि सैप वुड जो होता है ना मेरा टिम्बर के किसके, heartwood and cambium layer के बीच में होता है। किसके, heartwood and cambium layer के बीच में। मैं आप लोगों को पूरा दिखाऊंगा कैसे कैसे कौन सा क्या है, कौन किस लेयर को क्या बोलते हैं, टोटल फिगर के साथ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए क्या है ये आप लोग को मान लीजिए ये आप लोग को क्या है पीथ, ये बीच में जो होता है ना ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीथ बोलते हैं, ठीक है। इस तरह से इसके नीचे वाला ये वाला भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, उसके अंदर उसके जैसे पीथ के बाद जो होता है ना उसको हम लोग बोलते हैं हार्ट वुड बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद वाले लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, सेप वुड बोलते हैं, ठीक है, सेप वुड बोलते हैं। उसके बाद जो बाहर उससे बाहर जो लेयर होता है उसको कैम्बियम लेयर बोलते हैं। उसके बाद ये लेयर को हम लोग कहते हैं इनर बार्क बोलते हैं, इसको हम लोग आउटर बार्क बोलते हैं। एक और याद रखिए पी एच स्केल याद रखिएगा। पी से क्या होता है, पीथ होता है, एस से क्या होता है, हार्ट वुड होता है, और एस से क्या होता है, सेप वुड होता है, और सी से क्या होता है, कैम्बियम, कैम्बियम लेयर होता है। तो देखिए क्वेश्चन क्या पूछा आप लोग को, क्वेश्चन सेप वुड पूछा था। सेप वुड कहाँ होता है, देखिए सेप वुड आप लोग को पता चल गया कि सेप वुड कहाँ किसके किसके बीच होता है, कहाँ होता है, heart wood and cambium layer, जो हार्ट वुड और कैम्बियम लेयर के बीच में होता है। तो आप लोग को अगर पीएच स्केल पता होगा, पीएच स्केल का पूरा पता होगा, पीएच स्केल का मतलब क्या होता है, पी पीथ होता है, यहाँ से हार्ट वुड, ये सेप वुड, यहाँ से कैम्बियम। तो आप लोगों को क्या पूछ रहा है, सेप वुड। तो सेप वुड क्या होगा, हार्ट वुड और कैम्बियम लेयर के बीच में होगा। तो यहाँ से आप लोग को पता चल गया। तो याद रखिए पीएच स्केल एक आप लोग को शॉर्टकट है, शॉर्टकट है पीएच स्केल। ये, यह क्या होता है, inner to inner to outer की ओर ये पूरा सीक्वेंस होता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन चलते, क्या है करा है, which of the following tree यील्ड हार्डवुड, बताना है कि इनमें से कौन सा ट्री है जिसका हार्डवुड यील्ड होता है। डिओडर, चीड़, शीशम और पाइन। बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। तो याद रखना शीशम का जो होता है ना मेरा ट्री यील्ड बहुत ही हार्ड होता है जिसका वुड का। अब देख, देखना चाह रहा हूँ कि शीशम का कैसा पेड़ होता है। देखिए ये आप लोग का शीशम का पेड़ है, देखिए आप लोग देखे होंगे शीशम का पेड़, देखिए ये कितना पूरा हार्ड होता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इसका स्ट्रेंथ रहता है शीशम का। और यही इसका अगर बनाया गया कोई भी चौखट या कुछ भी किसी भी टाइप का किसी भी शेप का बनाया गया है देखिए, तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कौन होता है आप लोग को, शीशम का होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, the radial split which are wider on the outside of the long and the narrow where towards the pitch are known as. बताना है कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, heart shape, cup shape, star shape और रिंग गर्ल्स। बताइए इसको हम लोग क्या बोलते हैं। तो याद रखिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टार शेक बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, स्टार शेक बोलते हैं। क्या है द रेडियल स्प्लिट, याद रखिए क्या है इसका नाम, radial split which are wider on the outer side. Outside क्या है, रेडियल जो होता है ना स्प्लिट, आउटर साइड आप लोग को वाइडर है of the log and the narrow where narrow where towards the pitch. Pitch के आप पास क्या है, नैरो क्या हुआ है। कहने के बाद देखिए क्या होगा, आप देखिए कैसे इसका फिगर होगा, क्या है स्टार है हेक्स। देखिए स्टार सेक है ना, देखिए स्टार सेक क्या होता है, मतलब आउटर साइड क्या है ये आप लोग को वाइडर है और नैरो के साथ जैसे ही आप लोग पिच की तरफ जाएंगे तो ये क्या हो धीरे धीरे नैरो हो रहा है रेडियली, रेडियली क्या हो रहा है धीरे धीरे नैरो हो रहा है रेडियली। यहाँ भी देखिए रेडियली नैरो हो रहा है, तो इस, इसको हम लोग बोलते हैं स्टार सेक बोलते हैं। क्या होता है कि बाहर की ओर आप लोग को पूरा चौड़ा रहता है, बट जैसे ही पीच की तरफ जाते हैं तो वो नैरो हो जाता है। देखिए रिंग सेक सेक कैसे होता है, रेंगुल एंगुलर होता है। कप शेप क्या होता है, इस तरह से होता है। हार्ट शेप क्या होता है, इस तरह से होगा, यहाँ पे हार्ट शेप होगा। इस तरह रेडियल क्या होगा, देख लीजिए फिगर, कभी पूछ देगा। रिंग गैल गाल क्या होता है, यहाँ पे किसी भी पौधा के अंदर रिंग गैल होता है, उसको हम रिंग गैल बोलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं, क्या है, in which of the following pair both tree yield soft wood. बताना है कि इनमें से कौन सा पेयर ट्री का यील्ड बहुत ही सॉफ्ट होता है, बताइए कौन सा होता है इसका, कौन सा पेयर होता है ट्री का जिसका यील्ड सॉफ्ट वुड होता है। डिओडर, शीशम, चीर, साल, साल, टीक एंड चीर डिओडर। बताइए इसका कौन सा पेड़ होता है जिसका हम लोग को यील्ड सॉफ्ट वुड होता है, जिसका वुड बहुत ही सॉफ्ट होता है। याद रखिए चीर एंड डिओडर जो होता है ना, जिसका हम लोग का ट्री होता है जिसका वुड बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो बताने जा रहा हूँ, देखिए चीर और साल किस तरह का, डिओडर किस तरह का होता है, उसका फोटो पूरा देखिए। ये आप लोग का है चीर, ये चीर का फोटो है, ये डिओडर का फोटो है, डिओडर का देख लीजिए फोटो भी आप लोग दिखा दिए किस टाइप का पौधा होता है।
चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, कह रहा है which of the following timber is suitable for making sports good. बताना है कि स्पोर्ट्स का सामान बनाने के लिए कौन सा टिम्बर सूटेबल होता है, बताइए। मलबरी, महागैनरी, साल, डिओडार, बताइए कौन सा होता है। या मलबरी का जो होता है ना, आप लोग का जो भी स्पोर्ट्स का जो सामान बनता है ना, तो सबसे अच्छा जो टिम्बर का सूटेबल होता है, जो स्ट्रेंथ सब कुछ रहता है, वो क्या होता है, मलबरी रहता है। ये भी आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद कर लीजिएगा। अब देखिए मलबरी का पौधा कैसा होता है, देखिए बताने जा रहा हूँ। ये आप लोग का मलबरी का पौधा होता है, ये भी यही आप लोग का मलबरी का पौधा है। याद देखिएगा, देखिए इसका जब भी हम लोग स्पोर्ट्स बनाते हैं तो यही मलबरी का पौधा का यूज़ करते हैं इस पेड़ का। और ये आप लोग को अधिकतर कहाँ पाया जाता है, याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते क्या है, एसर्जन एंड रीजन में है शीशम is use for decorative wood, शीशम can polished to an excellent finish, select the correct. बताना कि इसमें से कौन दोनों मेरा स्टेटमेंट सही या गलत है, या मेरा एगो सही या गलत है उसका एक्सप्लेनेशन है, या तो मेरा एक सही एक गलत है और एक मेरा क्या एक सही एसर्जन मेरा सही है रीजन गलत है। तो आप लोग बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, बताइए। कह रहा है कि एसर्जन में कह रहा है शीशम is use for decorative wood, और कह रहा है इसका रीजन क्या बोल रहा है, शीशम can be polish to an excellent finish. तो कहने का मतलब बात सही है, शीशम को हम लोग डेकोरेटिव वुड वर्क की तरह भी काम कर सकते हैं और इसको हम जब भी पॉलिश करते हैं वो एक्सेलेंट फिनिश देता है। जब भी हम लोग फिनिश करेंगे तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, जो इसका एसर्जन रीजन दोनों सही है, और क्या है reason is a correct explanation of assertion का, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा। तो आज मैं आप लोगों को बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एंड मटेरियल का टोटल तीन तीस क्वेश्चन कराया हूँ। तो आप लोग क्या कीजिएगा, एक बार इसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, और क्योंकि इसका एक्सप्लेनेशन भी मैं आप लोगों को लिख दिया हूँ अच्छे तरीक़ा से, और इसका पीडीएफ मैं आप लोगों को कल अपलोड कर दूंगा। तो अगर जितना भी बच्चे नए बच्चे हैं तो इस चैनल से जुड़ जाइए, जिससे आप लोग को टाइम पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा जैसे ही मैं अपना अपना वीडियो अपलोड करूंगा। तो ये आप लोग को जो अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो thank you guys for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।